हेलो चैंपियंस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे और खूब मज़े से पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। दोस्तों, मैं P K Mishra आप लोगों का Let's Score100 पे वेलकम करता हूं। मेरे क्लास टेंथ के दोस्तों, आज हम लोग क्लास टेंथ की Geography का पहला चैप्टर Resources and Development पढ़ने वाले हैं। दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, रिसोर्सेज इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। बिना रिसोर्सेज के इकोनॉमिक डेवलपमेंट तो दूर की बात है, किसी भी फॉर्म ऑफ लाइफ का सर्वाइवल इस प्लेनेट पे नहीं हो सकता। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि resources all forms of life के सर्वाइवल के लिए and maintenance of quality of life के लिए प्लस इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, हम लोगों ने अभी ये समझा कि हमारी लाइफ में रिसोर्सेज का इंपॉर्टेंस क्या है, वैल्यू क्या है। अब आइए चैप्टर शुरू करते हैं और देखते हैं। चैप्टर का थीम है Resource and Development. दोस्तों, Chapter 1 का जो पहला पैराग्राफ है विच टॉक्स अबाउट रिसोर्सेज, और इस पैराग्राफ से बेसिकली रिसोर्सेज वाले टॉपिक से दो तरह के क्वेश्चन आते हैं नॉर्मली। पहला क्वेश्चन आप लोगों का ये हो सकता है डिफाइन रिसोर्सेज, जो कि 1 मार्कर होगा। दूसरा क्वेश्चन आप लोगों को ये मिल सकता है explain the term resources with example, ये 2 मार्क्स का हो सकता है, राइट। तो दोस्तों, इस स्लाइड पे आपको तीन, अ, पिक्चर्स दिख रही हैं, एक कोल की, एक रिवर वाटर की, दूसरी तीसरी फॉरेस्ट की। इन तीनों एग्जाम्पल्स से आज हम लोग द टर्म रिसोर्स के डेफिनेशन एंड एक्सप्लेनेशन को समझेंगे। दोस्तों, टर्म रिसोर्स में 5 कीवर्ड्स हैं। कौन से 5 कीवर्ड्स हैं एक बार हम देख लेते हैं। एंड दीज 5 कीवर्ड्स आर, एक बार पढ़ते हैं इसे। Everything available in our environment. तो पहला कीवर्ड क्या हुआ? अवेलेबल इन आवर एनवायरनमेंट। दूसरा कीवर्ड क्या है? Use to satisfy our needs.
तीसरा कीवर्ड क्या है? टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल। चौथा कीवर्ड है हमारा इकोनॉमिकली फिजिबल। एंड हमारा पांचवा कीवर्ड है दोस्तों कल्चरली एक्सेप्टेबल। अगर ये पांचों कीवर्ड्स हम लर्न कर लें तो हमारी रिसोर्स की डेफिनेशन लर्न हो जाएगी, एक्सप्लेनेशन भी हम अच्छे से कर पाएंगे। इसमें देखने वाली बात यह है दोस्तों कि ये जो पहले जो दो टर्म हैं वो कीवर्ड तो है ही हैं, बाकी बाकी के जो थ्री टर्म्स हैं, कीवर्ड्स हैं, वो थ्री कीवर्ड्स के साथ साथ ये थ्री कंडीशंस भी हैं। यानी अगर हम किसी थिंग को रिसोर्स कहना चाह रहे हैं तो वो बाकी के लास्ट के जो थ्री कंडीशंस हैं उसको फुलफिल करना बहुत ज़रूरी होता है। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कि कोल को, जैसा कि हमने बोला कि, कि कोल रिसोर्स है, आइए देखते हैं कोल रिसोर्स कैसे है। अगर हम कोल को रिसोर्स बोलना चाहते हैं तो ये फाइव कीवर्ड्स उसमें होने चाहिए। तो देखते हैं पहले, पहला कीवर्ड है available in our resource, in our environment. तो बेसिकली कोल रिसोर्स है, जी हाँ रिसोर्स है। कैसे? क्योंकि कोल हमारी कंट्री में, वर्ल्ड में भी पाया जाता है अलग अलग कंट्रीज में, लेकिन यहाँ पे हम Resources and Development इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में पढ़ रहे हैं तो हम अपनी कंट्री की बात करेंगे। कोल हमारी कंट्री में लार्ज क्वांटिटी में पाया जाता है, और इतना ही नहीं, गुड क्वालिटी कोल मीन्स हमारी कंट्री में लार्ज क्वांटिटी में कोल अवेलेबल है और उसमें गुड क्वालिटी कोल भी अवेलेबल है, तो अवेलेबिलिटी कंफर्म हो गई। दूसरा है use to satisfy our needs. तो क्या कोल हमारी सेटिस्फाई, क्या कोल हमारी नीड को सेटिस्फाई करता है? सेटिस्फाई करता है कोल हमारी नीड को? यस, बिल्कुल करता है। कैसे करता है दोस्तों? रूरल एरियाज में कोल कुकिंग के काम में आता है। दूसरा, ढेर सारी इंडस्ट्रीज हैं, जैसे कि सीमेंट इंडस्ट्री हो गई, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री हो गई, जिसमें लार्ज अमाउंट ऑफ कोल का इस्तेमाल होता है। और इतना ही नहीं, सबसे ज़्यादा कोल का इस्तेमाल होता है दोस्तों थर्मल पावर प्लांट में, जहां पे इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, देन हाउस होल्ड के लिए एंड इंडस्ट्रीज को इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की जाती है। तो हमने देखा कि कोल हमारी नीड को सेटिस्फाई करता है। तीसरा हमने देखा, अब ये जो तीन कंडीशंस है, किसी भी रिसोर्स को हम रिसोर्स कह पाएं, यानी उस रिसोर्स को ये तीनों कंडीशंस को फुलफिल करना होगा। टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल, तो क्या कोल टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल है? जी हाँ। कैसे? हम लोग कोल को कोल माइन से निकालते हैं अवेलेबल टेक्नोलॉजी से। हमारे पास टेक्नोलॉजी है तभी तो हम कोल माइन से उनको निकाल रहे हैं और थर्मल पावर प्लांट्स में पहुंचा रहे हैं और मार्केट्स में भी अवेलेबल है और डिफरेंट इंडस्ट्रीज को भी तो सप्लाई किया जा रहा है, राइट। तो ये टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल है।
नेक्स्ट कीवर्ड है या कंडीशन है इकोनॉमिकली फिजिबल। तो what do we mean by economically feasible? कहने का मतलब यह है कि कोल को कोल माइन से निकाल करके डिफरेंट इंडस्ट्रीज को सप्लाई करने में या थर्मल पावर प्लांट्स को सप्लाई करने में जो कॉस्ट आती है, तो क्या कोल का यूज करने में उतनी वैल्यू भी हम लोगों को मिलती है? अगर हम कंपेयर करें कि कोल को कोल माइंस से निकालने में और जो वैल्यू कोल हमारी लाइफ में ऐड करता है, यानी कोल के यूज, कोल को यूज करके जो हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं, तो हम पाएंगे कि अगर हम कोल से होने वाले बेनिफिट्स और कोल माइंस तो कोल निकालने में जो कॉस्ट आती है अगर उसको हम कंपेयर करेंगे तो वो बेनिफिट्स बहुत ज़्यादा हैं। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि कोल <clears throat> इकोनॉमिकली फिजिबल भी है एंड कल्चरली एक्सेप्टेबल। चलिए इस कंडीशन को देखते हैं कोल फुलफिल करता है कि नहीं। दोस्तों जहां तक कोल के कल्चरली एक्सेप्टेबल होने की बात है, एक छोटा सा आ, आ, सेंटेंस आप लोगों से शेयर करूंगा, आप लोगों ने पढ़ा भी होगा इसके बारे में। दोस्तों कोल को हम लोग क्या बोलते हैं? Coal is also known as black diamond. ये सेंटेंस अपने आप में कोल की कल्चरल एक्सेप्टेबिलिटी को साबित करता है। तो इस तरीके से हमने देखा कि कोल थ्री कंडीशंस को फुलफिल कर रहा है, तो कोल एक रिसोर्स है। दूसरे, चलिए हम लोग दूसरे जो हमारा दूसरा एग्जाम्पल है उस पर भी ये डेफिनेशन ट्राई करते हैं और देखते हैं कि वो रिसोर्स है कि नहीं। दूसरा हमारा एग्जाम्पल है river water. River water resource है, बिल्कुल रिसोर्स है। तो क्या river water first two keywords and last के थ्री कंडीशंस को फुलफिल करता है? बिल्कुल करता है। आइए देखते हैं। अवेलेबल इन एनवायरनमेंट, रिवर्स तो हमारी पूरी कंट्री में अवेलेबल है एंड आप लोगों ने देखा भी होगा, right. Use to satisfy our needs, river water यानी रिवर हमारे नीड को कैसे सेटिस्फाई करती है समझते हैं। सबसे पहले तो हम रिवर्स पे डैम बनाते हैं, राइट। जो रिवर्स पे डैम बनता है वो फ्लड को तो रोकता ही है, क्योंकि हम जो रिवर्स पे जो डैम बनाते हैं उसमें हम वाटर कलेक्ट करते हैं, और जो डैम्स बनते हैं वो एज अ टूरिस्ट स्पॉट भी डेवलप किए जाते हैं, यानी टूरिस्ट भी वहाँ विजिट करते हैं। जाहिर सी बात है एक कहीं ना कहीं इकोनॉमिक एक्टिविटी या इकोनॉमिक ग्रोथ में हेल्प करता है। तो पहला टूरिस्ट स्पॉट हो गया। दूसरा, डैम्स में वाटर कलेक्ट करके हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन भी करते हैं। कोल से तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती ही है, रिवर वाटर से भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, जिसे हम लोग हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी के नाम से जानते हैं। तो हमारी नीड को सेटिस्फाई कर रहे हैं। और और क्या क्या नीड्स को रिवर वाटर सेटिस्फाई करता है?
कैनल्स के थ्रू रिमोट एरियाज में वाटर भेजा जाता है जो फार्मर्स के क्रॉप को इरिगेट करने के काम में आती है, यानी फार्मर्स अपने क्रॉप को पानी देते हैं, सिंचाई करते हैं, इरिगेशन करते हैं। और इतना ही नहीं फ्रेंड्स, जो रिवर वाटर है वो डिफरेंट इंडस्ट्रीज को भी सप्लाई किया जाता है वाटर, राइट। इसमें मेनली आता है आपका सप्लाई तो ढेर सारी इंडस्ट्रीज को होता है, इसमें मेन इंडस्ट्री आती है आपका लेदर इंडस्ट्री, क्योंकि लेदर इंडस्ट्री में बहुत ही ज़्यादा वाटर का इस्तेमाल होता है, राइट। तो ये भी कंडीशन, ये भी हमने देखा कि रिवर वाटर हमारे नीड्स को सेटिस्फाई करती है। तो क्या ये टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल है रिवर वाटर? जी हाँ, बिल्कुल है। कैसे टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल है? क्योंकि हम पाइप्स के थ्रू, डैम एक टेक्नोलॉजी ही तो है। रिवर वाटर को हमने मानसून में बहुत ज़्यादा वाटर हो जाता है रिवर्स में, तो हम उसको स्टोर करते हैं with the help of dam. Dam technology ही तो है। एंड फिर हम कैनल्स के थ्रू एंड बड़ी बड़ी पाइप्स के थ्रू थ्रू एंड एक चीज़ और, रिवर वाटर को हम लोग डोमेस्टिक यूज ड्रिंकिंग के लिए भी तो करते हैं आफ्टर ट्रीटमेंट, तो पाइप्स के थ्रू हमारे घरों में पहुंचाया जाता है और बड़ी बड़ी पाइप्स के थ्रू इंडस्ट्रीज को सप्लाई किया जाता है। तो ये टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल है भी है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। उसके बाद अगली कंडीशन हम लोग देखते हैं, क्या ये इकोनॉमिकली फिजिबल है? डेफिनेटली ये इकोनॉमिकली फिजिबल है, तभी तो आ, इतने दिनों से डैम पे डैम में वाटर कलेक्ट कर इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट कर रहे हैं, राइट। एंड अगर हम कंपेयर करें कि ये इकोनॉमिक, इसके जो फ़ायदे हैं, यानी रिवर रिवर पे डैम बनाने रिवर पे डैम बनाने में जो कॉस्ट आती है, या पाइपलाइंस ले करने की जो कॉस्ट आती है, आ, या कैनल्स को डिग करने की या कैनल्स को बनाने की जो कॉस्ट आती है, अगर इन कॉस्ट को कंपेयर करें रिवर वाटर से होने वाले फ़ायदे की, तो बेनिफिट्स आर ह्यूज। तो इस तरीके से हम ये बोल सकते हैं कि रिवर वाटर इकोनॉमिकली फिजिबल भी है। अब लास्ट आता है कल्चरली एक्सेप्टेबल। तो क्या रिवर वाटर कल्चरली एक्सेप्टेबल है? हमारे यहाँ तो इंडियन कल्चर में बोलते हैं जल ही जीवन है, यानी वाटर इज लाइफ। और इतना ही नहीं, रिवर की तो वर्शिप भी करते हैं हम इंडियंस। उसमें एक प्रोमिनेंट रिवर है, हिंदी में बोलते हैं गंगा नदी, इंग्लिश में बोलते हैं गैंजीज। तो दोस्तों इस डेफिनेशन को आई होप आप लोगों ने समझ लिया। अब ये जो तीसरा एग्जाम्पल है वो है फॉरेस्ट का।
मैं आप लोगों से चाहूँगा कि आप लोग इस डेफिनेशन को फॉरेस्ट पे अप्लाई करिए और जिस तरीके से आ, मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन करिया आ, किया हुआ है, आप लोग भी उसे एक्सप्लेन करें ताकि मैं समझ पाऊँ कि आपको ये डेफिनेशन कितनी समझ में आई। चलिए दोस्तों एक बार ना क्विक रिकैप करते हैं। Basically I am trying to make you learn ये आंसर, ताकि बेसिकली ये डेफिनेशन uh, जो है रिसोर्स की आप लोगों को लर्न हो जाए। तो एक बार क्विकली करते हैं फटाफट। So there are five keywords. पहला कीवर्ड क्या है? अवेलेबल इन द एनवायरनमेंट। दूसरा कीवर्ड क्या है? Use to satisfy, it must satisfy our needs. तीसरा कीवर्ड क्या है? टेक्नोलॉजिकली एक्सेसिबल होना चाहिए। चौथा कीवर्ड क्या है? इकोनॉमिकली फिजिबल होना चाहिए। पांचवा कीवर्ड क्या है? कल्चरली एक्सेप्टेबल होना चाहिए। देखिए हमारे ज़्यादातर फ्रेंड्स को, ज़्यादा आप में से ज़्यादातर लोगों को ये डेफिनेशन लर्न हो गई होगी, लेकिन मेरे कुछ और भी फ्रेंड्स हो सकते हैं जिनको इस डेफिनेशन को लर्न करने में थोड़ी सी चैलेंज आती है, तो उनके लिए एक, एक स्पेशल ट्रिक है, आइए देखते हैं। इसमें हम लोग एक ट्रिक है उसकी हेल्प लेते हैं एंड इसको बोलते हैं टेक, टी ई सी, टेक। इसके हेल्प से आप लोगों को याद हो जाएगा। Basically T stands for technologically. Technologically क्या होना चाहिए? एक्सेसिबल, तो हमने ए लिख दिया। इकोनॉमिकली क्या होना चाहिए? फिजिबल, तो हमने एफ लिख दिया। कल्चरली क्या होना चाहिए? एक्सेप्टेबल, तो हमने ए लिख दिया। तो बेसिकली इस टेक को यूज करके आप रिसोर्स की डेफिनेशन को लर्न कर सकते हैं। आप प्लीज़, आप लोग चाहें तो इसे नोट कर लीजिए, बहुत ही ईजी है। Only five keywords are there and tech की हेल्प से हम इस डेफिनेशन को अच्छे से लर्न कर सकते हैं। Let's move on to the next slide which is which talks about, ये देख करके आप लोगों को कुछ याद आ रहा है? ये आपकी एनसीईआरटी की बुक का पहला ही पेज है और ये डायग्राम जाना पहचाना लग रहा होगा आप लोगों को। ये जो डायग्राम है it shows you know interdependence of nature, technology and institutes, और इन सब के सेंटर में होते हैं हम ह्यूमन बीइंग्स। चलिए आइए इसे समझते हैं कैसे। हमारे फिजिकल एनवायरनमेंट में जो भी रिसोर्स अवेलेबल है, यहाँ पे आ, हम लोगों ने एग्जाम्पल लिया है रिवर वाटर का। हमारे फिजिकल एनवायरनमेंट में रिवर वाटर अवेलेबल है और यहाँ पे हमने टेक्नोलॉजी कौन सी यूज़ करी रिवर वाटर पे? डैम। डैम एक टेक्नोलॉजी का ही एग्जाम्पल है।
राइट। और फिर हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने इंस्टीट्यूशंस क्रिएट करे हैं। हम लोगों ने इंस्टीट्यूशंस क्या क्रिएट किए हैं, वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री कह लीजिए या वाटर रिसोर्स भवन कर लीजिए। बेसिकली वाटर रिसोर्स मिनिस्ट्री या जल संसाधन मंत्रालय है भारत सरकार का, जिसकी ये जिम्मेदारी होती है कि कंट्री में जितने भी वाटर रिसोर्सेज हैं वह उसको मैनेज करे और कंट्री में वाटर की रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखते हुए टेन और फिफ्टीन ईयर्स को ध्यान में रखते हुए, यानी टेन फिफ्टीन ईयर्स में वाटर की डिमांड कितनी बढ़ेगी इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए पॉलिसीज़ बनाए और उन पे काम करे, राइट। अब, अब देखिए, अगर वाटर को लेकर पॉलिसीज ये कंसर्न डिपार्टमेंट न बनाए तो क्या इंडस्ट्रीज को वाटर मिल पाएगा? हमें जो ड्रिंकिंग वाटर हर रोज चाहिए मिल पाएगा? या फार्मर्स को जो इरिगेशन के लिए वाटर चाहिए होता है क्या वो मिल पाएगा? अगर ये कंसर्न डिपार्टमेंट, अभी एक और एग्जांपल से हम लोग इसे समझेंगे, अभी पहले इसी एग्जांपल को कंटिन्यू करते हैं। तो ये देखो डिपार्टमेंट कितना इंपॉर्टेंट रोल, बेसिकली ये जो इंस्टीट्यूशन हम लोगों ने क्रिएट किया है ये कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है। और जब फार्मर्स क्रॉप ग्रो करता है या इंडस्ट्रीज रन करती हैं तो क्या होता है, जाहिर सी बात है इकोनॉमिक डेवलपमेंट को बढ़ावा मिलता है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होता है। चलिए एक और एग्जांपल से हम लोग इसे समझते हैं। चलिए इस बार हम लोग ना कोल का एग्जांपल लेते हैं, ये तो रिवर वाटर हो गया, हम लोग कोल का एग्जांपल लेते हैं और देखते हैं कि हम इंटरडिपेंडेंस, कोल के एग्जांपल से हम interdependence, uh, between nature, technology and institution को समझते हैं, राइट। कोल को कंट्री में कोल से रिलेटेड मामलों को देखने के लिए हमारे पास कौन सा इंस्टीट्यूट है, coal ministry, right. Coal ministry की ये जिम्मेदारी बनती है कि कोल से रिलेटेड मामलों को हैंडल करे। एंड जैसा कि हम लोगों ने अभी, अ, डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले कि कोल की सबसे ज़्यादा कंजम्पशन होती है थर्मल पावर प्लांट्स में, जहाँ पे कोयले से, कोल से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करी जाती है, राइट। और कोल थर्मल पावर प्लांट में तो जाता ही है, यूज होता ही है। कोल जैसा कि हम लोगों ने पहले डिस्कस किया था सीमेंट इंडस्ट्री में भी यूज होता है, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री में भी यूज होता है, राइट। और हाउस होल्ड कंजम्पशंस, मेट्रो सिटीज़ में तो, आ, कोल का यूज़ नहीं होता, बट, आ, जो इंडिया के रूरल एरियाज हैं वहाँ पे कोल को हम कुकिंग के लिए भी यूज़ करते हैं। तो ये कोल मिनिस्ट्री की, हमने कौन सा, हमने एनवायरनमेंट में अवेलेबल कोल को प्रेजेंट टेक्नोलॉजी, प्रेजेंट टेक्नोलॉजी में माइनिंग में जो भी टेक्नोलॉजी यूज आती है उसको हम इस्तेमाल करते हैं और कोल माइन से कोल निकालते हैं। और इन सब मामलों को मैनेज करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे मैंने वाटर लिखा है, बट, अ, अगर कोल का एग्जाम्पल लगे तो कोल मिनिस्ट्री हो जाएगी, राइट। एंड और कंट्री में कोल और कहाँ मिल सकता है या जहाँ पे मौजूद है, बेसिकली उसका कोल का प्रॉपर मैनेजमेंट करने के लिए हमने इंस्टीट्यूशंस क्रिएट किया है। अब देखिए कोल मिनिस्ट्री कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। ये इंश्योर करती है कि इंडस्ट्रीज को हाउस होल्ड कंजम्पशन के लिए एंड थर्मल पावर प्लांट्स को कंटिन्यूअस सप्लाई बनी रहे। अब देखिए ये क्या इकोनॉमिक डेवलपमेंट में बहुत बड़ा रोल ये इंस्टीट्यूशन कोल मिनिस्ट्री प्ले नहीं कर रहा है? डेफिनेटली कर रहा है। दोस्तों मैं चाहूंगा कि आप लोग भी एक, जैसे हम लोगों ने यहाँ पे रिवर वाटर एंड कोल का एग्जाम्पल लिया, आप लोग भी एक एग्जाम्पल लें और interdependence between nature, institution and technology एक नया एग्जाम्पल लेकर के कमेंट बॉक्स में एक्सप्लेन करें, आ, तभी मुझे पता चल पाएगा कि आ, मेरी कोशिश आ, कितनी कामयाब हो रही है। चलिए दोस्तों अब हम लोग नेक्स्ट टॉपिक पे, बेसिकली टॉपिक यही है, आइए देखते हैं एनसीईआरटी में और क्या क्या लिखा है। दोस्तों एक चीज़ आप लोगों से मैं ये शेयर करना चाह रहा था कि जैसा कि आप लोग जानते हैं वन मार्कर ट्वेंटी आते हैं एसएसटी में, और उसके साथ ही साथ जो आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर होता है, थर्टी फाइव होता है, थर्टी सिक्स होता है, बेसिकली केस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं, राइट। तो बेसिकली एनसीईआरटी के हर चैप्टर की हर पैराग्राफ पढ़ना, एनसीईआरटी के हर चैप्टर का हर पैराग्राफ एंड हर पैराग्राफ के हर लाइन पढ़ना इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि वन मार्कर कहीं से भी आ, बन सकता है, राइट। तो हम लोग एनसीईआरटी को डिटेल में पढ़ेंगे और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जो लोग, जो भी चीज़ें हम पढ़ेंगे उसके बाहर से बेसिकली हम लोग जो पढ़ेंगे, और मैं आप लोगों को नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा जिसका लिंक आपको मिल जाएगा वीडियो में ही, उससे बाहर से कुछ भी नहीं आएगा, ये मैं आप लोगों को अश्योर कर रहा हूँ। इसलिए लेक्चर को खूब ध्यान से सुनिए, नोट्स आपको मिल जाएगा, आप नोट्स से जो कि डायग्राम के फॉर्म में होगा और कीवर्ड्स के फॉर्म में होगा, कुछ ट्रिक्स भी होंगी, आप वहाँ से अच्छे से लर्न कर सकते हैं। तो बेसिकली हमारी स्ट्रेटजी यही होगी बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए, 2024 के लिए यही होगी कि हम लोग एनसीईआरटी को खूब अच्छे से पढ़ेंगे एंड समझेंगे और लर्न भी करेंगे। आइए जो हम लोगों ने अभी डायग्राम पढ़ा था उससे रिलेटेड कुछ लाइंस हैं, देख लेते हैं एक बार। लिखा हुआ the process of transformation of things, process of transformation of things available in our environment involves an interactive relationship between nature, technology and institutions. Already हम लोग इसे पढ़ चुके हैं, समझ भी चुके हैं। नेक्स्ट है human beings interact with nature through technology and create institutions to accelerate economic growth. ये लाइन भी हम लोग ऑलरेडी समझ ही चुके हैं।
नेक्स्ट इसी में हमारा पॉइंट है, do you think that resources are free gifts of nature as is assumed by many? दोस्तों क्या लगता है, क्या रिसोर्सेज फ्री गिफ्ट्स हैं? नो, रिसोर्सेज फ्री गिफ्ट्स बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है? अगली लाइन देखते हैं। Resources are function of human activities. चलिए इसे समझते हैं। Resources are function of human activity कैसे? देखिए, जो भी रिसोर्सेज हमारे नेचुरल एनवायरनमेंट में अवेलेबल हैं, क्या हम उसको उसके ओरिजिनल फॉर्म में यूज कर सकते हैं? अब कोल को कोल माइंस हम हाथ से थोड़ी निकाल, कोल माइंस से कोल हम हाथ से थोड़ी निकाल लेंगे। उसके लिए हमें टेक्नोलॉजी चाहिए, जो टेक्नोलॉजी हम बनाते हैं, राइट। अब रिवर वाटर को हम ऐसे ही लेके पी थोड़ी सकते हैं। हम वाटर को, वाटर का ट्रीटमेंट होता है, फिर वाटर प्यूरीफाई किया जाता है, हम लोग घरों में भी प्यूरीफाई करते हैं, तब हम उस वाटर को कंज्यूम करते हैं, राइट। तो बेसिकली जो भी रिसोर्सेज नेचर में अवेलेबल हैं उसके लिए उसको फिट टू ड्रिंक हो सके या उस पर्टिकुलर रिसोर्स को हम यूजेबल फॉर्म में ला, ला सकें, उसके लिए हमें एफर्ट्स करने होते हैं, कोशिशें करनी होती हैं, फ्री में नहीं मिलता। तो इस तरीके से हम समझ सकते हैं कि resources free gift of nature नहीं है। और एक चीज़ और, इसका एक एक्सप्लेनेशन और हो सकता है। इसका दूसरा एक्सप्लेनेशन है कि क्या कुछ लोग रिसोर्सेज को फ्री गिफ्ट मान लेते हैं तो क्या करते हैं, उसको इनडिस्क्रिमिनेट यूज करते हैं बिना सोचे इसका एनवायरनमेंट पे क्या असर पड़ेगा, फ्यूचर जनरेशन्स के लिए पे क्या असर पड़ेगा। तो basically it talks about judicious use of natural resources, right. एक लाइन और देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट क्या है। Human beings themselves are essential components of resources. जैसा कि हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था, मैं तो ये बोलूंगा कि ह्यूमन बींग्स सबसे ज्यादा important, human beings are the most important resource. क्यों? क्योंकि अगर ह्यूमन बींग्स ना हो, अज्यूम कीजिए एक सिचुएशन कि ह्यूमन बींग्स इस प्लेनेट पे नहीं है, तो क्या इन रिसोर्सेज की कोई वैल्यू रह जाएगी? बिल्कुल नहीं। तो हम ह्यूमन बींग्स क्या कर सकते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं जो मटेरियल्स अवेलेबल हैं हमारे एनवायरनमेंट में इनटू रिसोर्सेज। जैसे रिवर वाटर है, हमने उसे ट्रीटमेंट किया उसका रिवर वाटर का, और ये जो रिवर वाटर हमारे घरों में टैप्स के थ्रू सप्लाई किया जाता है, I am talking about urban areas, ये जो रिवर वाटर पहले रिवर वाटर को treatment plant, water treatment plants होते हैं, गवर्नमेंट वहाँ इनको पहले प्यूरिफाई करती है, फिर हमारे घरों में आता है, फिर हम घरों में भी इसे प्यूरिफाई करते हैं, राइट। तो इस तरीके से हम लोगों ने, हम लोग क्या करते हैं कि नेचर में जो भी रिसोर्सेस अवेलेबल हैं उनको हम यूजेबल फॉर्म में लाते हैं और फिर हम क्या करते हैं, उनको रिसोर्स के फॉर्म में लाते हैं एंड यूज़ करते हैं। दोस्तों आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा है। प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आपको ये एक्सप्लेनेशन कैसी लगी। See you very soon in next video. Keep learning, keep growing, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thank you so much.